नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel prega hub में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक मज़ेदार तरीका लेके आया हूं gender prediction का। वैसे तो आप समझ ही गए होंगे मेरे थंबनेल को देखकर कि मैं आज किस प्रकार का gender prediction का तरीका आपके लिए बताने वाला हूं। दोस्तों, यह तरीका हमारे ही एक पड़ोस में एक लेडीज़ ने किया था। तो दोस्तों, उसका 80% ये महिलाओं को सत्य बात होती है और उसका यह तरीका एकदम सही निकला था और सटीक निकला था। तो दोस्तों, आज यह तरीका मैं आपके सामने बताने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें, अगर आपने स्किप कर दी तो इस प्रयोग का आपका फ़ायदा नहीं होगा। तो दोस्तों, स्किप ना करें और पूरा ज़रूर देखें। और जो हमारे YouTube channel पर नए आए हैं वो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे हर ज़रूरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो आइए दोस्तों, जान लो यह वेंडर gender prediction का तरीका कौन सा है। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल का उद्देश्य किसी भी लड़का या लड़की में भेदभाव करना बिल्कुल नहीं है। हम दोनों के लिए वीडियो बनाते हैं। जिस महिला को लड़कों की चाहत होती है वह लड़-, लड़के की वीडियो देख सकती है और जिस महिला को लड़की की चाहत होती है वह लड़कियों की वीडियो देख सकती है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम भेदभाव कर रहे हैं, और भेदभाव तो करना न-, चाहिए भी नहीं, क्योंकि दोनों ही, दोनों में कुछ अंतर नहीं है इस टाइम में, और दोनों ही अपने माता-पिता के लिए समान होते हैं। यह वीडियो सिर्फ आपकी एकमात्र उत्सुक, उत्सुकता को कम करने के लिए बनाई जाती है। तो दोस्तों, जान लो कि आप माचिस की तीली से कैसे पता लगा सकते हैं कि गर्भ में एक लड़का पल रहा है या एक लड़की। दोस्तों, आपको करना क्या है, एक माचिस की तीली लेनी है और यह प्रयोग आपको सुबह-सुबह करना है। जैसे कि आप सुबह-सुबह जगती हैं तो आपका जो फर्स्ट यूरिन होता है, फर्स्ट यूरिन होता है उसको आपको एक बॉयल में ले लेना है और माचिस की तीली के मसाले वाले साइड से जब उसका मसाला वाला हिस्सा गीला हो जाता है तो उसको थोड़ी देर यानी कि 10-15 मिनट के लिए साइड में रख दें। और दोस्तों, अब आपको करना क्या है कि अब आपको उस तीली को जलाने की कोशिश करनी है।
दोस्तों, यहीं से सारा कुछ पता लगता है और यहीं से सारी कुछ जानकारी आपको प्राप्त होती है। तो दोस्तों, आपको उस तिल्ली को माचिस से जलाना है, यानी कि अगर वह माचिस जल जाती है, दोस्तों ये टोटका है और ये बड़े बुजुर्गों द्वारा किया गया था और बताया गया है। अगर वह माचिस जल जाए तो आप अनुमान लगा सकती हैं कि आपके गर्भ में एक पुत्र पल रहा है, यानी कि आपके घर एक बेटा आने वाला है। और दोस्तों, इसी के विपरीत अगर वह माचिस नहीं जलती है, जलाने पर अगर वह माचिस नहीं जलती है तो आप अनुमान लगा लें कि आपके गर्भ में एक बेटी पल रही है, यानी कि आप एक पुत्री को जन्म देने वाली हैं। तो दोस्तों, यह था आज का प्रयोग। आप भी इस प्रयोग को करके देखें अगर आप प्रेग्नेंट हैं। अगर दोस्तों यह भी आपके साथ होता है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए thanks for watching video.